हेलो फ्रेइंडस वेलकम माई ट्यूप चाइनल आज हम आपके साथ शेड़ करेंगे ब्रासी रोटी को यूज कैसे किया जाए जिससे वे खाने में टेस्टी लगे इस वीडियो को देखकर आप bodies loti फेकेंगे नहीं, आप बहुत ही आसानी से बासी रोटी को यूज मेला सकते हैं, तो देख इस बात की है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, हमने यहाँ पर रात की बची बासी रोटी ली है, अब हम इस पर लगाएंगे आलू अंडे का सालन, एचिडी में आलू अंडे का सालन हमारे रात में बना था, बस हम इसी को यूज कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, आप इसकी जगा कोई भी सबजी, कोई भी सालन लगा सकते हैं, बट सबजी थोड़ी सूखी होनी चाहिए, एग्सामपल आलू गोबी की सबजी, दाल मेथी, आलू का भर और भी कई आइटम्स हैं, जिसको आप रोटी पर लगा कर उसे टेस्टी बना सकते हैं, चारो तरफ अच्छे से सबजी को लगा देना है, अब हम पराठे वाला तवा लेंगे, और इस पर रोटी को रख देंगे, अब हम इसको लगाएंगे घी, और जिस तरीके से हम पराठे को बनाते हैं, सेम उसी तरीके से घी लगा कर अलट पलट करके इसकी सिकाई कर देते हैं, अगर आपको आलू अंडे के सालन बनानी की रेसिपी देखनी है, तो लिंक डिस्क्रेप्शन में है, आप देख सकते है यह बासी रोटी कितनी टेस्ति लग रहे है, और इसका जो जयका है वो बहुत टेस्ति बन चुका है, और बहुत ही आज़ी है, आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं, अगर आपको यह आसान शी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेर कीजिएगा और चानल को सस्क् कीजिएगा अगली वीडियो में फिर मिलते हैं बब बाई